बढ़ते आगे, पंजाब के मुख्यमंत्री Bhagwant Mann पंजाब में लोगों की सुविधा के लिए एक और नई पहल की शुरुआत करने जा रहे हैं और इसी सिलसिले में आज से प्रदेश में Jan Maal Lok Adalat की शुरुआत की जाएगी। इसकी शुरुआत Jalandhar में कैबिनेट मंत्री BrahmShankar Jimpa करेंगे। बता दें कि Jan Maal Lok Adalat के जरिए लोगों की मुश्किलों का मौके पर ही निपटारा किया जाएगा। Jan Maal Lok Adalat के शुभारंभ के लिए Jalandhar डीसी कार्यालय में कार्यक्रम का आयोजन किया जा रहा है। संवाददाता परमजीत हमारे साथ सीधे जुड़ गए हैं, उनका रुख कर लेते हैं। परमजीत, एक नई पहल की आज से शुरुआत, कैबिनेट मंत्री BrahmShankar Jimpa इसकी शुरुआत कर रहे हैं। लोगों से सबसे पहले ये जानने की कोशिश कीजिए और हमें बताइए कि इस पहल को लोग कैसे देख रहे हैं और इससे कितना बदलाव आएगा लोगों की जन समस्याओं के मद्देनजर।
रेणु, जैसे कि जो Jan Maal Lok Adalat आज लग रही है, लोगों में काफ़ी उत्साह है, लेकिन इसका जो शुरुआती समय है वो 11 बजे के करीब है। इसलिए जो लोग हैं वो धीरे धीरे आ रहे हैं, लेकिन जो प्रशासन की तरफ से पटवारी कानूनगो से लेकर तहसीलदार तक जो लोगों की सहायता के लिए आज जिस चीज़ के लिए कैंप लगा है उसके लिए यहाँ पर हाजिर हैं। और जैसे जैसे लोग आए जाएंगे, अलग अलग तरह की उनकी जो भी समस्याएं हैं वो मौके पर ही जो है उसको हल किया जाएगा। और 11 बजे के करीब जो है जो राजस्व मंत्री है BrahmShankar Jimpa जी, वो भी यहाँ पहुँच रहे हैं।
बिल्कुल परमजीत, आपके आसपास जो लोग मौजूद हैं उनसे भी जानने की कोशिश कीजिए कि ये पहल कितनी कारगर साबित होगी।
रेणु, जैसा कि मैंने बताया क्योंकि समय 11 बजे के करीब है, कोई सिक्योरिटी पर्पस के कारण भी यहाँ जो है जो एंट्री 11 बजे के बाद ही, 11 बजे के करीब ही है, 10:45 बजे के, और अभी काफ़ी समय पड़ा है। आप पीछे देख सकते हैं पटवारी कानूनगो और जो राजस्व जो अधिकारी हैं वो मेरे पीछे सारे उनके इंतजार में ही बैठे।
चलिए परमजीत, नजर बनाए रखिएगा, अपडेट्स आपसे लेंगे। संवाददाता परमजीत सिंह हमारे साथ जुड़े हुए थे। फिलहाल अभी अंदर जाने की इजाजत नहीं है, लोग वहां पर मौजूद नहीं है, लेकिन समय के हिसाब से यानी तकरीबन सुबह 11 बजे तक का समय रखा गया है और तभी Jalandhar में कैबिनेट मंत्री BrahmShankar Jimpa शुभारंभ करेंगे।